ये देखिए, यहाँ पर मैंने सोलह फंदे लिए हैं, चौदह फंदे इसके पैटर्न के हिसाब से लिए हैं। एक ही पैटर्न बनाएँगे चौदह फंदों का, प्लस दो फंदे स्टिच के लिए लिए हैं। नीचे से बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं। पहली रो सीधी साइड, एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, धागा आगे छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे बुने। ये चौदह फंदों का पैटर्न है, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे और लास्ट में एज स्टिच है सीधा बुन लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है, दूसरी रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। चौथी रो, तीसरी रो सीधी साइड, एज स्टिच स्लिप करेंगे, फिर से इसे पहली रो की तरह ही बुनेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे बुने। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में एज स्टिच सीधा बुन लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है, चौथी row wrong side, as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एक फंदा सीधा, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे उल्टे, एक सीधा, छः फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे बुने। फिर से पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और लास्ट में एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। पांचवी रो है, सीधी साइड है, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा, आठ फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे, एक उल्टा, आठ फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे बुने। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में एस सीधा बना लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो है रॉन्ग साइड, एस स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। अब दस फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। एक फंदा सीधा, एक उल्टा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा, एक सीधा, दस फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बुना। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। सातवीं रो है और सीधी साइड है, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, बारह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक फंदा उल्टा। ये देखिए यहाँ पर एक फंदा उल्टा बनाया, बारह फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में एस स्टिच सीधा बुन लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो है और रॉन्ग साइड है, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, दस फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, एक फंदा सीधा, एक उल्टा। ये देखिए एक फंदा उल्टा बनाया, एक सीधा, दस फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में एस स्टिच उल्टा बना लेंगे।
नौवीं रो है और सीधी साइड है। एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, एक फंदा उल्टा, आठ फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, आठ फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे बुने। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में एज सीधा बुन लेंगे। तो देखिए नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं row wrong side as slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एक फंदा सीधा, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदे उल्टे, एक सीधा, छः फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, चार, तीन फंदे उल्टे बुने। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। ग्यारहवीं रो है और सीधी साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे बुने। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में एज स्टिच सीधा बना लेंगे। ग्यारहवीं रो कंप्लीट हो गई है। बारहवीं रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। तो देखिए बारहवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। तो आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है।
तो ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू ट्वेल्व राउंड रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के स्वेटर में, बेबी ब्लैंकेट में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए कि आपको हमारे पैटर्न्स कैसे लगते हैं। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से हाजिर होते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न लेकर। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।